हाईकोर्ट ने लगाई केजरीवाल को लताड़। दुम दबाकर भागा केजरीवाल। ईडी का बुलाना केजरीवाल का नहीं जाना, कब होगा इसका अंत? केजरीवाल पर गहराया गिरफ्तारी का संकट। नमस्कार, मैं हूं परवीन शेख, आप देख रहे हैं capital TV की स्पेशल स्टोरी। दिल्ली की सियासत में इस वक्त हंगामा मचा है। ईडी ने केजरीवाल को नौवां समन भेजा, लेकिन केजरीवाल फिर ईडी के सामने पेश नहीं हुए, बल्कि वो दिल्ली हाई कोर्ट पहुंच गए। ईडी से भागता फिर रहा केजरीवाल ये जानता है कि वो जल्द सलाखों के पीछे होगा। शायद यही वजह है कि वो बार-बार कानून को धता बताकर कानून की ही शरण में पहुंच रहा है। लेकिन अब तो दिल्ली की अदालत ने भी उससे अजीज हो चुकी है, यानी परेशान हो चुकी है। 20 मार्च को दिल्ली हाईकोर्ट से भी सीएम केजरीवाल को जोरदार झटका लगा। कोर्ट ने भरी अदालत में केजरीवाल की भयंकर बेइज्जती की है। अरविंद केजरीवाल को दिल्ली हाईकोर्ट से लगा झटका। जज ने पूछा, ईडी के समन पर पेश क्यों नहीं हो रहे हो? पेश होंगे तभी पता चलेगा कि ईडी क्या चाहती है। भरी अदालत में जज ने कर दी केजरीवाल की भयंकर बेइज्जती। शराब घोटाले और दिल्ली जल बोर्ड घोटाले में फंसे अरविंद केजरीवाल को दिल्ली हाईकोर्ट से भी कोई राहत मिलती नहीं दिख रही है। दरअसल मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ईडी के बार-बार समन भेजने के मामले को हाईकोर्ट में उन्होंने चुनौती दी थी, लेकिन केजरीवाल का ये प्लान उन्हीं पर भारी पड़ गया। दिल्ली हाईकोर्ट ने केजरीवाल की तरफ से पेश हुए वकील अभिषेक मनु सिंघवी पर सवालों की बौछार कर दी। कोर्ट ने कहा, पेश होंगे तभी पता चलेगा कि ईडी क्या चाहती है। हाईकोर्ट अब 22 अप्रैल को इस मामले पर दोबारा सुनवाई करेगा। आपको बता दें कि ईडी ने दिल्ली शराब घोटाला मामले में मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को 9 बार समन भेजे, लेकिन केजरीवाल पेश नहीं हुए। अब ईडी ने भी गिरफ्तारी की तैयारी कर ली है, क्योंकि अब ईडी की भी साख पर बात आ चुकी है। इधर दिल्ली हाई कोर्ट में शराब घोटाले पर सुनवाई पर दिल्ली सरकार में मंत्री आतिशी ने बड़ा बयान दिया। उन्होंने कहा, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को ईडी बार-बार समन भेज रहा है। ये समन कानूनी है या गैर कानूनी है, इस पर फैसला करने के लिए अरविंद केजरीवाल ने हाईकोर्ट मूव किया। ईडी ने इस पिटीशन का बहुत विरोध किया। ईडी ने हाईकोर्ट से बार-बार कहा कि इसे खारिज किया जाए। ईडी के पुरजोर विरोध के बाद भी हाईकोर्ट ने इस मामले को सुनने का निर्णय लिया है। उन्होंने ईडी को नोटिस दिया है। अब ईडी को इस पूरे मामले में हाईकोर्ट में जवाब देना होगा। आतिशी हर समन के बाद सीएम केजरीवाल का बचाव करने के लिए मीडिया के सामने आ जाते हैं, लेकिन सच्चाई को ये लोग बार-बार दरकिनार कर देते हैं। दरअसल 20 मार्च को दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने दिल्ली शराब नीति मामले में ईडी के सभी 9 समन और दिल्ली जल बोर्ड मामले में ईडी के एक समन को दिल्ली हाईकोर्ट में चुनौती दी थी और दिल्ली हाईकोर्ट ने ईडी को अपना जवाब दाखिल करने के लिए 2 हफ्तों का वक्त दिया है। वहीं ईडी के जवाब पर अपना प्रत्युत्तर दाखिल करने के लिए अरविंद केजरीवाल को एक हफ्ते का समय दिया गया है। मामले में अगली सुनवाई 22 अप्रैल को होगी। आम आदमी पार्टी का कहना है कि सीएम अरविंद केजरीवाल ने ईडी कानून की कई धाराओं को हाईकोर्ट में चुनौती दी है। ईडी के जारी नौ समन को भी चुनौती दी गई है। अदालत ने ईडी के भारी विरोध के बावजूद उनसे जवाब तलब किया। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल दिल्ली जल बोर्ड में कथित अनियमितताओं से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में 19 मार्च को ईडी के समन पर उसके सामने पेश नहीं हुए। वहीं आम आदमी पार्टी ने समन को गैरकानूनी बताया और केंद्र सरकार पर केजरीवाल को निशाना बनाने और उन्हें लोकसभा चुनाव में प्रचार से रोकने के लिए ईडी का इस्तेमाल करने का आरोप लगाया। वहीं जांच एजेंसी ने केजरीवाल को नौवां समन जारी करके उन्हें 21 मार्च को शराब घोटाले से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में पूछताछ के लिए पेश होने को कहा। आपको बता दें कि दिल्ली शराब नीति घोटाला मामले में ईडी अरविंद केजरीवाल को अब तक नौ समन भेज चुकी है। पिछले आठ समन के दौरान वो ईडी के सामने पेश नहीं हुए। अब नौवें समन पर 21 मार्च को बुलाया गया है। इस बीच सीएम केजरीवाल ने दिल्ली हाईकोर्ट का रुख कर सभी समन को चुनौती दी। अब अदालत ने ईडी से ही जवाब तलब कर लिया है। क्या है दिल्ली शराब नीति का मामला? क्या अरविंद केजरीवाल हैं शराब घोटाले के मास्टरमाइंड? क्या फिर ईडी की गिरफ्तारी से बच पाएंगे अरविंद केजरीवाल? दिल्ली सरकार नवंबर 2021 में राजधानी के शराब कारोबारियों के लिए एक नई नीति लेकर आई थी। नई नीति के तहत सरकारी दुकानों की बजाय शराब के स्टोर बेचने के लिए प्राइवेट पार्टियों को लाइसेंस के लिए आवेदन करने की इजाजत दी गई थी, यानी परमिशन मिली। और दिल्ली सरकार का कहना था कि नई नीति लाने से शराब की कालाबाजारी रुकेगी, दिल्ली सरकार का राजस्व यानी टैक्स बढ़ेगा और ग्राहकों को फायदा होगा। केजरीवाल सरकार की नई नीति में शराब की दुकानों को आधी रात के बाद भी खुले रहने की इजाजत दी गई। शराब कारोबारियों को बिना किसी लिमिट के डिस्काउंट देने की भी परमिशन दी गई थी। नई नीति आने के बाद कई निजी शराब दुकानों की बिक्री में बढ़ोतरी देखी गई और दिल्ली सरकार ने कलेक्शन में 27% के इजाफे का दावा किया था। दिल्ली में हुए कथित शराब घोटाले में दिल्ली के पूर्व उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया और आम आदमी पार्टी के सांसद संजय सिंह समेत कई लोगों को गिरफ्तार किया जा चुका है। हालांकि अगस्त 2022 में दिल्ली सरकार ने इस नई शराब नीति को रद्द कर दिया था। आरोप है कि इस नीति को लागू करने में बड़ा घोटाला हुआ है। इस नीति के तहत दिल्ली सरकार को दिल्ली में शराब के कारोबार से पूरी तरह बाहर होना था और शराब का कारोबार निजी कंपनियों के हाथ में आना था। जब ये नीति लाई गई थी तब सरकार ने दावा किया था कि इसका मकसद यहाँ पर टैक्स जो रेवेन्यू है उसमें बढ़ावा करना है, उसमें इजाफा करना है और शराब की कालाबाजारी को रोकना है और जो लाइसेंस बिक्री का जो पूरा प्रोसीजर है उसे आसान बनाना है। शराब खरीदने के अनुभव को भी बेहतर करना एक हिस्सा था इस नीति का और इस नीति के तहत शराब की होम डिलीवरी करने जैसे नए कदम भी शामिल थे। यही नहीं, शराब कारोबारियों को शराब के दाम में छूट देने की भी इजाजत दी गई थी। जुलाई 2022 में दिल्ली के मुख्य सचिव उस वक्त रहे नरेश कुमार ने उपराज्यपाल को भेजी रिपोर्ट में शराब नीति में कई अनियमितताओं यानी कई जो गलत जो दावे किए गए थे उसका जिक्र किया और आरोप लगाया था कि मनीष सिसोदिया ने शराब कारोबारियों को लाइसेंस देने के बदले में बड़ी रिश्वत ली है और इस रिपोर्ट के आधार पर उपराज्यपाल ने सीबीआई से मामले की जांच करने का आदेश दिया था और दिल्ली सरकार को नई शराब नीति को वापस लेना पड़ा था। सीबीआई ने अगस्त 2022 में मनीष सिसोदिया समेत 15 लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया था। इसी मामले में ईडी अलग से जांच कर रही है। ईडी ने इस जांच के दौरान कई लोगों को गिरफ्तार भी किया है। शराब घोटाले से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में भारत राष्ट्र समिति यानी बीआरएस की नेता के कविता को 23 मार्च तक के लिए ईडी की हिरासत में भेजा जा चुका है। ईडी ने ही के कविता को गिरफ्तार किया था। राउज एवेन्यू कोर्ट ने केंद्रीय एजेंसी की याचिका पर शनिवार को यह आदेश सुनाया। एजेंसी ने तेलंगाना के पूर्व मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव की बेटी कविता को ईडी मामले के विशेष न्यायाधीश एम के नागपाल के सामने पेश किया और 10 दिन की हिरासत मांगी। अदालत में पेश किए जाने के दौरान कविता ने अपनी गिरफ्तारी को गैर कानूनी बताया और कहा कि हम इस पर अदालत में लड़ेंगे। इधर केंद्रीय एजेंसी ने के कविता को शुक्रवार 15 मार्च शाम हैदराबाद के बंजारा हिल्स उनके घर से गिरफ्तार किया था और दिल्ली लेकर आई थी। सुनवाई के दौरान वकील नितेश राणा के साथ कविता की तरफ से पेश हुए वरिष्ठ वकील विक्रम चौधरी ने जज से कहा कि उनकी गिरफ्तारी गैर कानूनी थी। वकील ने ईडी पर कविता को गिरफ्तार करते समय सुप्रीम कोर्ट के आदेशों का उल्लंघन करने का भी आरोप लगाया। उन्होंने दावा किया कि यहाँ पर शीर्ष अदालत ने एजेंसी की तरफ से जारी समन के खिलाफ 19 मार्च को कविता की याचिका पर सुनवाई से पहले कविता के खिलाफ कोई एक्शन नहीं लेने का निर्देश दिया था। कोर्ट से बीआरएस नेता के कविता को झटका, 23 मार्च तक ईडी की हिरासत में भेजा गया। मनीष सिसोदिया, संजय सिंह पर कसा शिकंजा, के कविता भी अरेस्ट, केजरीवाल तक आएगी अब आंच। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की शराब घोटाले में चुनौतियां बढ़ती जा रही हैं। 16 मार्च को दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को ईडी के समन की अनदेखी मामले में थोड़ी राहत जरूर मिली थी। दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट ने उन्हें पंद्रह हजार के निजी मुचलके पर जमानत दी थी। दिल्ली शराब घोटाला मामले में लगातार 9 बार ईडी के समन की केजरीवाल अनदेखी कर चुके हैं। इसके खिलाफ एजेंसी ने अदालत में 2 याचिकाएं भी दायर की थी। 16 मार्च को अदालत ने केजरीवाल को इन दोनों मामलों में जमानत दी, यानी अब उन्हें नियमित पेशी के लिए नहीं आना पड़ेगा, लेकिन यह मामला अभी भी कोर्ट में चलेगा। केजरीवाल की तरफ से उनके वकील ने अपना पक्ष रखा। वहीं अरविंद केजरीवाल ने आगे की राह जो है वो क्या होगी और ईडी इस मामले में अब क्या करेगा। सबसे पहले तो ये समझ लीजिए कि 16 मार्च को अदालत ने सीएम केजरीवाल को सिर्फ नियमित पेशी से जमानत दी, यानी ये मामला अभी भी कोर्ट में विचाराधीन है। अदालत में केजरीवाल के वकील ने दलील दी कि सीएम के खिलाफ जो भी धाराएं हैं वो जमानती हैं। वहीं वो एक संवैधानिक पद पर बैठे और एक राष्ट्रीय पार्टी के प्रमुख भी हैं। ऐसे में उनके पास कई जिम्मेदारियां हैं, लेकिन अदालत के आदेश का पालन करते हुए वो 16 मार्च को कोर्ट में पेश हुए। उसके बाद अदालत ने उनकी जमानत की अर्जी मंजूर कर ली और 15,000 के निजी मुचलके पर जमानत दे दी गई।
दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट में ईडी की उन याचिकाओं पर भी सुनवाई की गई जो एजेंसी ने सीएम केजरीवाल के समन की अनदेखी करने पर दायर की थी। अदालत ने केजरीवाल को अदालत में पेश होने का समन जारी किया था, यानी केजरीवाल कोर्ट के समन का जवाब देने के लिए अदालत में पेश हुए थे, जहां उन्हें नियमित पेशी से राहत मिली। लेकिन शराब घोटाले मामले में वो अभी भी आरोपी हैं। वहीं ईडी के समन की अनदेखी को लेकर फिलहाल अगली सुनवाई एक अप्रैल को होगी, जिसमें सीआरपीसी की धारा 207 आरोपी को पुलिस रिपोर्ट और दूसरे दस्तावेजों की प्रति आपूर्ति के तहत केजरीवाल की अर्जी पर सुनवाई करेगी। दिल्ली शराब घोटाला मामले में पूछताछ के लिए ईडी अब तक नौ बार केजरीवाल को समन भेज चुकी है। हर बार उन्हें ईडी के समन को गैर कर, गैर संवैधानिक और गैर कानूनी बताया और पेश नहीं हुए। ईडी ने इसके खिलाफ अदालत में दो बार याचिकाएं भी दायर की। खास बात यह थी कि जब ये मामला कोर्ट में था तब भी ईडी ने केजरीवाल को समन भेजा। वहीं 16 मार्च की सुनवाई में भी अदालत ने ईडी को समन न भेजने जैसा कोई निर्देश नहीं दिया। यानी अब ऐसा हो सकता है कि जांच एजेंसी सीएम केजरीवाल को आगे भी समन भेजे, लेकिन इस बीच के कविता की गिरफ्तारी ने आप संयोजक यानी सीएम केजरीवाल की चुनौतियों को बढ़ा दिया है और जिस तरह से के कविता खुलासा कर रही हैं उसके बाद यहाँ पर केजरीवाल की गिरफ्तारी कभी भी हो सकती है। तो स्पेशल स्टोरी में इतना ही। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। capital TV को सब्सक्राइब जरूर करें। नमस्कार।